और जितने भी इंडियन दोस्त देख रहे हो सबको मुबारकबाद भी, क्योंकि यार ये ना बड़ी आम सी बात हो चुकी है कि कोई भी इवेंट हो रहा है, चाहे एशिया का हो रहा है, चाहे वर्ल्ड कप कोई हो रही है, कोई हो रहा है, कोई आईसीसी का टूर्नामेंट है, यार चैंपियन एंड पे इंडिया नहीं बनना है।
China mobile. <laughs> जगराज सिंह जो था उसने कहा ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਦੀ ਤੈਸੀ। ਪਾਸ ਦਿੱਤਾ ਕਪਤਾਨ ਹਰਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਹ ਨੇ, तो उन्हें कहा ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਤੇ ਗੋਲ ਹੀ ਕਰਨਾ।
बहुत कोशिश की China ने कि मैच को बहुत इंटरेस्टिंग बनाने की, बनाया भी उन्होंने, but at the end of the day India, it was expected that India they will beat China. हराया एक जीरो से है, हराया बिल्कुल जरूर है। शायद
ना आम सा हो गया है। अभी भी hockey, hockey की जो एशियन चैंपियन ट्रॉफी थी भाई, बजा दिया पकड़ के इंडिया ने China को, और उस China को बजाया जो China अभी पाकिस्तान को बजा के आ रहा है। मतलब आप अंदाजा लगा लो कि कोई भी, कोई भी फॉर्मेट है, कोई भी खेल हो रहा है, क्रिकेट हो रहा है, hockey हो रहा है, कबड्डी हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, इंडिया ऑन टॉप। क्यों टॉप पे होता है इंडिया? क्योंकि उनके जो प्लेयर हैं वो मेहनत करते हैं, वो हार्डवर्क करते हैं, वो अपनी, वो अपनी गेम के साथ सीरियस रहते हैं, पैंथर टायर के ऐड नहीं करते या मशहूरियों में आके ये नहीं बोलते डाटा बहुत है, डाटा बहुत है, डाटा बहुत है, घंटों बहुत है भाई।
और आज हिंदुस्तान की hockey टॉप थ्री में आ चुकी है। वो दिन दूर नहीं है जब आप दोबारा दोबारा hockey के उफक पे छा जाएंगे। पाकिस्तान को बहुत मेहनत की जरूरत है, बहुत ज्यादा मेहनत की जरूरत है, नहीं तो काम कुल्ले पे और चार चूल्हे पे। कुदरत का निजाम है, शर्म इन्हें आती नहीं है, बेशर्मी में ये पीएचडी है। पाकिस्तान के माल पे अय्याशी करते हैं, पाकिस्तान के लिए जीरो कंट्रीब्यूशन है। अभी सकलैन मुश्ताक, कुदरत का निजाम है, ये ऐसे बेशर्म लोग हैं। एक सीरीज पहले पाकिस्तान के हेड कोच होते हैं, अगली सीरीज में न्यूजीलैंड के हेड कोच बन के उनके डग आउट में बैठ के पाकिस्तान के राज बेचते हैं और फिर ये फरमाते हैं शादाब बेहतरीन कप्तानी कर रहा चैंपियंस कप में, शादाब को कप्तान मैं देख रहा हूं पाकिस्तान का। बेटा तेरा ये ख्वाब ही रहेगा। जिस तरह शादाब ने हुरैरा जैसे छोटे बच्चे को आउट करके गालियां दी हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में अगर इतनी सी गैरत शर्म हया होती अभी तक शादाब बैन हो जाता। ये जो जलावा सड़ावा रुड़ावा और बुझावा चैंपियंस कप के नाम पे फ्रॉड हो रहा है, जो बदमाशी हो रही है, ना कोई रिव्यू सिस्टम है ना कुछ, जो बुढ़े बाबे टीके लगा लगा के दूध निकाला जा रहा है। सकलैन तेरा ये ख्वाब ही रहेगा।
का जो आखिरी मैच है वो भी इंडिया और China के बीच में है, लेकिन अब जो स्कोर लाइन है, जो गोल लाइन है, वो एक और सिफर, वन शून्य। तो इसका मतलब है कि काफी कोशिश की China ने भी कहीं ना कहीं कि रोक के रखें, तो बहुत मेहनत करानी पड़ी है, बड़ी मेहनत के बाद ये जीत आई है और इंडिया एज एक्सपेक्टेड बन गए हैं चैंपियन। काफी लोग बीच में जाहिर है कि तारीफ करेंगे जी China भी अच्छा खेला, हाँ, China भी अच्छा खेला बिल्कुल जी। और पाकिस्तानी जो स्टैंडिंग बिहाइंड विद पता नहीं क्या क्या, I don't know, आगे जाके देखता हूँ भाई आपका क्या मैसेज है। It's unfortunate, एक दूसरे को सपोर्ट नहीं करते, uh, ये तो एक ओपन सीक्रेट है ना, ये तो सबको पता है, एक दूसरे की टीम आ रहे तो जो uh, लोग कहीं ना कहीं मजे लेते हैं, ये तो है हकीकत। But anyways match was fantastic, अच्छा मजेदार। और uh, मुझे कुछ वो हकीम से मिलना कि जिसने ये China के प्लेयर्स को कोई खास पुड़ियां दी हैं कि ये आपने सेमीफाइनल और फाइनल से पहले खानी है, कि आप ये खाएं तो तब जाके जरा कमाल हो जाएगा। पता नहीं केरियां पुड़ियां शुड़ियां केड़े ए नुस्खे शुस्के खा खू के आए ने। They were good in the previous match against Pakistan और अभी आज इंडिया के खिलाफ भी बहुत अच्छा खेले हैं। बट एनीवेज जो जीता वही सिकंदर, और एंड पे इंडिया जीता है। बिफोर द टूर्नामेंट भी वो फेवरेट थे, ड्यूरिंग द टूर्नामेंट भी वो फेवरेट थे, और at the end of the tournament obviously they finished at the top, they became the champion. और उन्होंने एक मैच भी नहीं हारा, सारे अपने मैच उन्होंने जीते हैं। China को पहले मैच में तीन सिफर से हराया, मलेशिया को आठ एक से हराया, फिर बाकी पाकिस्तान को दो एक से हराया, और फिर सेमीफाइनल भी कल आपको पता है कोरिया को भी हराया आराम सुकून से। और अभी उससे पहले भी जितने उनके ग्रुप मैचेस थे, जापान से, मलेशिया से, कोरिया से, और कड़ी एक आधी टीम थी, पाकिस्तान, China, तो यही चार पांच टीमें थी अगेंस्ट इंडिया, तो सबको ही हराया इंडिया ने। और फिर सेमीफाइनल कल और आज फाइनल, तो अनडिफीटेड जो है इंडिया की टीम वो चैंपियन बनी है, कोई एक आधा मैच भी नहीं हारी। हाँ, इस वाले मैच में शायद आप कह सकते हैं कि सबसे ज्यादा मेहनत करनी पड़ी है डिफेंस में, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ी है, बहुत ज्यादा, और China ने काफी अच्छा आज रोक के रखा। और शायद कि आप कह सकते हैं कि इस वाले मैच में, और उसके बाद वो पाकिस्तान वाला मैच, पाकिस्तान ने तो बल्कि पहला गोल पाकिस्तान ने किया था, बाद में इंडिया ने दो गोल किए थे। तो इन दो मैचेस में थोड़ी मेहनत करनी पड़ी है, लेकिन ओवरऑल ऐसे ही हालात है। मैं कल पढ़ रहा था कि हाँ जी इस मैच से पहले थोड़ा सा देखूं क्या हिसाब किताब है, तो ऐसा नहीं है कि China ने कभी इंडिया को हराया नहीं, हाँ हराया है दो तीन बार, लेकिन तेईस मैचेस में, तेईस मैचेस में से सेवनटीन मैचेस जो है वो इंडिया जीता है, तीन मैच जो है वो China जीता था, और बीच में बचे बाकी दो तीन मैच तो वो बराबर हुए थे।
जिसकी नीयत साफ होती है। और बेटा ये बात बड़ी बड़ी पक्की करा रहा हूं, जिसका दिल और जिसकी नीयत साफ नहीं होगी वो बंदा कभी कामयाब नहीं होता। बाबर आजम आप सबके सामने है, दिल और नीयत साफ नहीं है, चीजें आप सबके सामने हैं, जलील हो रहा है, बुरी तरह से जलील हो रहा है।
कोई भी बॉलर आके आराम से उसका घंटा बजा के चला जाता है। इंडियन यार ये बात करनी पड़ेगी। अभी कोई मेरे मुझे आ गई है बोले ये व्यूज के लिए कर रहा है तो भाई बाढ़ में जाओ आप लोग, मुझे मसला नहीं है। ये बात करनी पड़ेगी कि इंडिया के साथ इस टाइम पाकिस्तान का मुकाबला नहीं, अगले 25 साल तक भी मुकाबला नहीं है। वो इतना आपसे आगे है हर हाल में। क्रिकेट स्पोर्ट कहीं भी कहीं भी ले आओ, कोई भी स्पोर्ट्स ले आओ, वो आपसे आगे है, क्योंकि आपका कोई भी प्लेयर उनको कम्पीट नहीं कर पाता। आप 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 इस टूर्नामेंट में China से भी हारे हो, आप इस टूर्नामेंट में इंडिया से भी हारे हो, और दोनों वो फाइनलिस्ट थी। China को इंडिया ने ऐसे मारा पकड़ के, पता भी नहीं लगने दिया कि ये फाइनलिस्ट है, ये अभी पाकिस्तान को मार के आ रही है। उन्होंने जिस तरह उस दिन कोरिया को मारा चार एक से, और उन्होंने China को तो भाई गोल भी नहीं करने दिया। कोरिया को तो एक गोल कर भी लिया था, लेकिन China को तो उन्होंने गोल भी नहीं करने दिया। This is the beauty of Indian, मतलब इंडियन क्रिकेट की बात कर लो, कोई भी स्पोर्ट्स बात कर लो, hockey कर लो, एब्सोल्युटली फिनोमिनल और तारीफ के काबिल हैं ये लोग। हमारा पाकिस्तानी अभी ये जितना मीडिया वाले अभी ये जल रहे हैं, ये जो कर रहे हैं, भाई गद्दारों की निशानी है जलना। लेकिन अच्छा इंसान, अच्छे लोग वही होते हैं जो किसी को उठ के अप्रिशिएट करते हैं कि यार इसने अच्छा खेला है। और मैं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ इंडिया अच्छा खेल रहा है, हर स्पोर्ट्स में वो अच्छा कर रहे हैं, हर स्पोर्ट्स में वो अच्छा कर रहे हैं, हर स्पोर्ट्स में वो कुछ ना कुछ जीत रहे हैं। कुछ ना कुछ जीतने का मकसद यह है कि वो ट्रॉफीज लेके आ रहे हैं, उनके प्लेयर्स नहीं लेके आ रहे ट्रॉफी, उनकी टीम ट्रॉफी लेके आ रही है। जो ग्रुप ऑफ पीपल्स है उसकी, उनकी टीम में वो ट्रॉफी लेके आ रहे हैं। ये सबसे बड़ी अचीवमेंट होती है किसी भी टीम के लिए। हमारी ये नहीं बाबर पहले पे आ प्यारी रिजवान पहले पे आ गया, टीम की तरह टीम नौवें नंबर पे आ, घंटे हैं सारे ये, इनको मैं घंटा मानता हूँ।